Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे साल 2022 के सबसे महत्वपूर्ण current affairs को, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इसमें केवल उन्हीं current affairs को शामिल किया गया है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला इसमें है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो ये दिया गया है शरद कमल अचंता को। तो शरद कमल अचंता को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है और इनका संबंध है टेबल टेनिस से। तो टेबल टेनिस से ये संबंधित है शरद कमल अचंता। काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आने वाले एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अगला है इसमें प्रधानमंत्री मोदी ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न विश्वविद्यालय की नींव कहां पर रखी है? उत्तर प्रदेश के मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न विश्वविद्यालय की नींव रखी गई है। अगला है इसमें आईपीएल 2022 का खिताब किसने जीता है? तो साल 2022 का जो आईपीएल आयोजित हुआ था इसका खिताब जीता है गुजरात टाइटंस ने। तो गुजरात टाइटंस इसकी विनर टीम रही थी। अब बात करें इसके उपविजेता की, तो जो सेकंड रनर अप टीम रही वो रही राजस्थान रॉयल्स और आईपीएल का ये पंद्रहवां संस्करण था, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अगला है इसमें अंडर 17 महिला फुटबॉल सुब्रोतो कप 2022 का खिताब किस राज्य ने जीता था? तो ये जीता था झारखंड ने। अंडर 17 महिला फुटबॉल सुब्रोतो कप 2022 का जो खिताब है ये जीता था झारखंड राज्य ने। काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। और सुब्रोतो कप का संबंध है फुटबॉल से। इसके बाद है भारत के नए सीडीएस कौन बने हैं? तो भारत के जो नए सीडीएस बने हैं वो बने हैं अनिल चौहान। काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है। उसके बाद भारतीय थल सेना के अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय थल सेना के अध्यक्ष हैं वर्तमान में मनोज पांडे। अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस यानी कि इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 30 सितंबर को। इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे मनाया जाता है 30 सितंबर को। अगला है इसमें विश्व पर्यटन दिवस 2022 कब मनाया गया था? तो विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया था 27 सितंबर को। 27 सितंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यटन दिवस। काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। साथ ही इसकी जो थीम थी वो क्या रही? तो विश्व पर्यटन दिवस 2022 की जो थीम थी वो थी रीथिंकिंग टूरिज्म। तो ये इसकी थीम रही थी। तो थीम से रिलेटेड भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। अगला है ग्लोबल इनोवेशन index 2022 में भारत की रैंक क्या रही? तो इसमें भारत की जो रैंक रही वो थी चालीसवां स्थान। भारत को इसमें चालीसवां स्थान मिला है और पहले स्थान पर इसमें रहा था स्विट्जरलैंड। तो दोनों आपके लिए महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला है भारत से पिनाका मिसाइल रॉकेट सिस्टम खरीदने वाला पहला देश कौन बना है? तो भारत से पिनाका मिसाइल सिस्टम जो रॉकेट है ये खरीदा है अर्मेनिया ने। तो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला है इसमें इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसरो के नए अध्यक्ष बने हैं एस सोमनाथ। एस सोमनाथ इसरो के नए अध्यक्ष बने हैं। और बात करें इसरो के हेडक्वार्टर की, तो इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है। इसकी स्थापना की बात करें तो इसरो की स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त 1969 को। तो तीनों आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसरो के नए अध्यक्ष बने हैं एस सोमनाथ, इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है और स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। अगला इसमें प्रधानमंत्री मोदी ने 36वें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन कहां पर किया था? तो ये किया था अहमदाबाद गुजरात में। अहमदाबाद गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी ने 36वें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन किया था।
अगला है इसमें इंपॉर्टेंट, आठवीं बार अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप 2021 किसने जीता था? तो आठवीं बार जो अंडर 19 का एशिया क्रिकेट कप हुआ था 2021 में, ये जीता था भारत ने। तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद अगला है इसमें टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 का खिताब किसने जीता था? तो टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलिया ओपन जो होता है 2022 का, इसका खिताब जीता था राफेल नडाल ने। इससे रिलेटेड प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो राफेल नडाल ने जीता था टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलिया ओपन का। और बात करें मैक्सिकन ओपन की, जिसको कि हम अल्कापुल्को खिताब के नाम से भी जानते हैं, इसका जो खिताब है 2022 का, ये भी जीता था राफेल नडाल ने। और उसके बाद बात करें महिला एकल खिताब की, तो ये जीता है एस्ले बार्टी ने। ऑस्ट्रेलिया ओपन 2022 का महिला एकल खिताब जीता है एस्ले बार्टी ने। उसके बाद है अगला 150 गांव को उत्कृष्ट गांव यानी कि विलेज ऑफ एक्सीलेंस बनाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया गया है? तो ये किया गया है इसराइल के साथ। इसराइल के साथ ये समझौता किया गया है, जिसके तहत भारत के 150 गांव को विलेज ऑफ एक्सीलेंस बनाने के लिए समझौता किया गया है। अगला है फियरलेस गवर्नेंस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो फियरलेस गवर्नेंस नाम की जो पुस्तक है ये लिखी है किरण बेदी ने, जो कि पूर्व आईपीएस अधिकारी रह चुकी हैं। अगला है भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी की नई अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बनी है माधवी पुरी बुच। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। बात करें सेबी की स्थापना की, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयानवे में। सेबी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयानवे में। इसका जो मुख्यालय है वो है मुंबई में स्थित। अगला है इसमें राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 मनाया गया था। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 मनाया गया था 28 फरवरी को। तो 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 मनाया गया था। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद बात करें इसकी थीम की, तो सतत भविष्य के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण यानी कि integrated approach in science and technology for sustainable future, ये इसकी जो थी थीम रही थी। तो आपसे पूछा जा सकता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया था, तो 28 फरवरी। इसकी थीम क्या थी, तो integrated approach in science and technology for sustainable future यानी कि सतत भविष्य के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण, ये इसकी थीम रही थी। अगला है यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए किस मिशन को चलाया गया था? तो यूक्रेन में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए किस मिशन को चलाया गया था? तो ये था ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा के तहत जो यूक्रेन में भारतीय लोग फंसे थे उनको वापस लाया गया था। महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद है अगला, बोल्ट्जमान पुरस्कार से सम्मानित पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बने हैं दीपक धर। दीपक धर बने बोल्ट्जमान पुरस्कार से सम्मानित पहले भारतीय। अगला इसमें एफआरआई वन अनुसंधान संस्थान की नई निदेशक कौन बनी है? तो ये बनी है रेणु सिंह। रेणु सिंह बनी है एफआरआई की नई निदेशक। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, छुआछूत को मिटाने के लिए किस राज्य ने विनय समरस्य योजना की शुरुआत करी थी? तो ये करी है कर्नाटक ने। कर्नाटक ने छुआछूत को मिटाने के लिए विनय समरस्य योजना की शुरुआत करी है। अगला इसमें इंपॉर्टेंट है विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस यानी कि वर्ल्ड सिविल डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 1 मार्च को। इसकी जो थीम थी वो रही थी नागरिक सुरक्षा और हर घर में प्राथमिक उपचार, ये इसकी थीम रही थी। तो दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है 1 मार्च को और इसकी थीम रही थी नागरिक सुरक्षा और हर घर में प्राथमिक उपचार। अगला है इसमें अट्ठानवे सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था कानपुर, उत्तर प्रदेश में। इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। अगला है इसमें शून्य भेदभाव दिवस यानी कि जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया गया था 1 मार्च को। 1 मार्च को मनाया गया था शून्य भेदभाव दिवस यानी जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। अगला इंपॉर्टेंट है, नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष बने हैं सुमन के बेरी। सुमन के बेरी जो है ये नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष बने हैं। बात करें नीति आयोग की तो इसकी स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 में। इसका जो मुख्यालय है ये नई दिल्ली में स्थित है। और बात करें इसके प्रमुख कार्य की तो नीति आयोग का प्रमुख कार्य होता है सरकार का एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है, यानी कि सरकार को सलाह देता है कि योजनाओं की किस प्रकार से प्लानिंग करनी है, तो उसके लिए नीति आयोग का गठन किया गया है। अगला इसमें भारतीय अमेरिकी चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स 2022 किसे दिया गया है? तो भारतीय अमेरिकी चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है विवेक लाल को। तो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद अगला, फ्रांस के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इमैनुअल मैक्रोन को फिर से फ्रांस के राष्ट्रपति चुना गया है। और बात करें फ्रांस के प्रधानमंत्री की तो फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बनी है एलिजाबेथ बॉर्न। उसके बाद है अगला इंपॉर्टेंट, भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल वाली पंचायत कौन सी बनी है? तो भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल वाली पंचायत बनी है पल्ली पंचायत जम्मू कश्मीर में। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल वाली पंचायत कौन सी बनी है? तो पल्ली पंचायत जम्मू कश्मीर। उसके बाद है अगला, लक्ष्मी भंडार योजना के लिए किस राज्य ने स्कॉच पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है पश्चिम बंगाल ने। तो लक्ष्मी भंडार योजना के लिए स्कॉच पुरस्कार जीता है पश्चिम बंगाल ने। अगला इसमें भारतीय मूल के पहले ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं ऋषि सुनक। ऋषि सुनक भारतीय मूल के पहले ब्रिटिश प्रधानमंत्री बने हैं। उसके बाद है दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 जो कि 2022 में दिया गया था, किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है आशा पारेख को। आशा पारेख को दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो कि 2020 में दिया जाना था, ये प्रदान किया गया है 2022 में। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद है अगला इंपॉर्टेंट, प्रधानमंत्री मोदी ने दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल की नींव कहां पर रखी है? तो ये रखी है भावनगर गुजरात में। भावनगर गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी ने दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल की नींव रखी है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद अगला है इसमें भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो ये बने हैं अरुण गोयल। अरुण गोयल बने हैं भारत के नए चुनाव आयुक्त। और बात करें चुनाव आयोग की स्थापना की तो इसकी स्थापना हुई थी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी। अगला है इसमें समर ओलंपिक्स 2024 की मेजबानी कौन करेगा? तो समर ओलंपिक 2024 की मेजबानी करेगा वो है फ्रांस। फ्रांस के पेरिस में समर ओलंपिक 2024 आयोजित होंगे। अगला है इंपॉर्टेंट, बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने? यानी कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड के जो नए अध्यक्ष हैं वो कौन बने? तो ये हैं रोजर बिनी। रोजर बिनी बने हैं बीसीसीआई के नए अध्यक्ष। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद अगला है भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर कौन बनी है? तो भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर बनी है लांस नायक मंजू। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद है अगला उन्नीसवां विश्व वन्यजीव सम्मेलन 2022 यानी कि कोप 19 का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था पनामा में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। उन्नीसवां विश्व वन्यजीव सम्मेलन हुआ था पनामा में। अगला है विश्व शौचालय दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 19 नवंबर को। 19 नवंबर को मनाया गया है विश्व शौचालय दिवस। अगला इसमें जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में 2023 में भारत इसमें है आठवें स्थान पर। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जाता है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत इसमें आठवें स्थान पर है। अगला प्रश्न है, वांगला महोत्सव 2022 किस राज्य में मनाया गया है? तो इस टाइप के भी प्रश्न आपसे करंट अफेयर में पूछे जाते हैं। तो वांगला महोत्सव 2022 ये मनाया गया था मेघालय में। अगला इसमें इकचालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था नई दिल्ली में। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाता है। इकचालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2022 का ये आयोजित किया गया था नई दिल्ली में और इसकी थीम थी vocal for local, local to global, ये इसकी थीम थी। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। उसके बाद अगला, जी ट्वेंटी का सत्तरवां सम्मेलन दो हज़ार बाईस कहाँ हुआ था? तो जी ट्वेंटी का सत्तरवां सम्मेलन जो हुआ था ये हुआ था बाली इंडोनेशिया में। और हाल ही में भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता दो हज़ार तेईस के लिए सौंपी गई है और इसी के तहत भारत ने जी ट्वेंटी के लिए थीम, लोगो और वेबसाइट को लॉन्च किया है। तो इससे भी रिलेटेड आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो बात करें इसके लोगो की, तो इसका जो लोगो है वो है खिलता हुआ कमल का फूल। और थीम की बात करें तो इसका जो थीम है वो है वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family and one future, ये इसकी थीम है। और बात करें इसकी वेबसाइट की तो वो है W W dot G twenty dot in. तो इन तीनों से रिलेटेड आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है अगला, 2022 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये दिया गया है गीतांजलि श्री को। तो गीतांजलि श्री को 2022 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया है और ये दिया गया है इन्हें रेत समाधि के लिए। इनकी काफी प्रसिद्ध पुस्तक है रेत समाधि, इसके लिए ये इन्हें प्रदान किया गया है। अगला है इंपॉर्टेंट, सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। तो सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको प्रदान किया गया है? ये दिया गया है दामोदर माउपो को और ये कोंकणी के लेखक हैं। उसके बाद है इकतीसवां व्यास सम्मान 2021 मिला है। तो ये दिया गया है डॉक्टर असगर वजाहत को, इनके प्रसिद्ध नाटक महाबली के लिए इन्हें यह प्रदान किया गया है। तो इकतीसवां व्यास सम्मान 2021 दिया गया है डॉक्टर असगर वजाहत को। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। उसके बाद है अगला, एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट का उद्घाटन किया गया है। तो एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट का उद्घाटन किया गया है इंदौर मध्य प्रदेश में। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में। तो ये थे साल 2022 के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों उसके बाद बात करें कुछ अन्य महत्वपूर्ण करंट अफेयर की, जैसे कि सूचकांक या प्रमुख युद्ध अभ्यास और जो प्रमुख पुरस्कार होते हैं, इनसे रिलेटेड मैं अलग से एक वीडियो बना के आपको दे दूंगा। तो इन सभी चीज़ों को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपकी डाउट हो, क्वेरीज हो, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.